Ray optics ये कितना इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है। अगर मैं नीट की बात करूं तो अगर आप चाहते हैं अपने 16 से 20 नंबर सिक्योर करना, अगले आपको 7-8 मिनट बिल्कुल मिस नहीं करने, एंड तक वीडियो जरूर देखना। बात करें अगर हम ray optics की, तो सबसे पहले इसमें जो इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है वो होता है image formation by a plane mirror. Image formation by plane mirror से पहले आपको ये समझना जरूरी है कि पैरेलल, डाइवर्जिंग और कन्वर्जिंग बीम क्या होती है। यहां पे आपके सामने दी हुई है। कन्वर्जिंग बीम का केस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि वर्चुअल ऑब्जेक्ट के जितने भी सिनेरियो बनते हैं उसमें आप देखेंगे किसी भी एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट पे कन्वर्जिंग बीम फॉल करती है, तो ये केस आपको बहुत इंपॉर्टेंटली पता होना चाहिए। अब बात करें लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन की, जिससे हम प्लेन मिरर के रिफ्लेक्शन को समझ सकते हैं, तो सिंपल से दो नियम होते हैं बेटा कि इंसिडेंट एंगल को रिफ्लेक्टेड एंगल के बराबर होना चाहिए और इंसिडेंट रे नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे तीनों एक प्लेन पे लाई करनी चाहिए। अब बात करें रिफ्लेक्शन बाय प्लेन मिरर की, तो कुछ प्रॉपर्टीज हैं इससे रिलेटेड। सर सेम डिस्टेंस पे होता है प्लेन मिरर का ऑब्जेक्ट और मिरर इमेज की जो मिरर से पोजीशन होती है वो सेम रहती है। और वेलोसिटी की बात करें तो वेलोसिटी जस्ट ऑपोजिट होती है। अब वेलोसिटी जस्ट ऑपोजिट होने का मतलब यह है कि velocity of object with respect to mirror, velocity of image with respect to mirror का नेगेटिव होती है। अब एक केस ऐसा मान लो कि आपका मिरर जो है वो भी मूव कर रहा है और ऑब्जेक्ट भी मूव कर रहा है, इमेज भी मूव कर रहा है, तो ये फॉर्मूला आपको प्लीज याद हो जाना चाहिए, जो कि ये बोलता है कि velocity of the mirror with respect to ground जो हो जाएगी वो वीआईजी यानी velocity of image plus velocity of object by two के बराबर होती है। इस फॉर्मूले के तहत आप बड़ी आसानी से निकाल सकते हो। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे जाते हैं, deviation of light by plane mirror. अगर मैं एक लाइट रे फॉल करा रहा हूं तो कितना डिविएट हो जाती है, मतलब एक लाइट रे सीधी जानी चाहिए थी वो कितना डिविएट हो जाती है, तो ये हो जाता है मेरा एंगल ऑफ डिविएशन, जिसकी वैल्यू होती है पाई माइनस टू आई के बराबर। नेक्स्ट बात करूं minimum height of the mirror, तो अगर मान लो आपके पास आपकी हाइट अगर एच है तो आपको कितना छोटा, सबसे छोटा मिरर कितना होना चाहिए, इसकी वैल्यू होती है एच बाई टू। जो भी आपका हाइट होती है उसकी आधी लेंथ का अगर आप मिनिमम मिरर लेते हो तो आप अपनी पूरी हाइट को देख सकते हो उस मिरर के माध्यम से। दूसरा, number of images formed by two inclined mirrors. अगर दो इंक्लाइंड मिरर हैं तो टोटल नंबर ऑफ इमेजेस कितनी बनती है, तो इसका एक सिंपल सा लॉजिक है। अगर 360 बाय थीटा उन दोनों के बीच में मान लो एंगल थीटा है, तो अगर 360 बाय थीटा की वैल्यू अगर इवन आ रही है तो यानी total number of images 360 by theta minus one होगा। अगर ये ऑड आ रही है और ऑड में भी आप ये देख सकते हैं कि वो जो ऑब्जेक्ट है वो एंगल बाइसेक्टर पे बैठा हुआ है, मतलब एक एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बात करूं 360 बाय 5 की बात करते हैं तो 360 बाय 5 आप सब जानते हैं कि 5 7 72 होता है, 72 आपका एक ऑड नंबर। अच्छा एक मिनट, जस्ट अ मिनट, मान लीजिए 360 बाय 72 है, बहत्तर डिग्री पे रखा हुआ है, तो 72 पे ऑड नंबर आ जाएगा 5। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट की पोजीशन दोनों के बीच में, मतलब दोनों से 36 36 डिग्री के एंगल पे रखी हुई है, एकदम बीचों बीच रखी है, तो यहां पे वापस आपको जो टोटल नंबर ऑफ इमेजेस है 360 बाय थीटा माइनस वन करना पड़ेगा। लेकिन अगर एंगल बाइसेक्टर पे नहीं रखी है तो total number of images 360 by theta होती है। होता क्या इन दोनों केसेस में जो दो इमेजेस होती है एक के ऊपर एक कोइंसाइड कर जाती है, इसलिए इंडिविजुअल इमेज नहीं बनती, इसलिए आपको एक माइनस वन करना पड़ता है। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देन बात करूं मैं कॉन्केव और कॉन्वेक्स मिरर की, क्योंकि प्लेन मिरर में इतनी सबसे कॉन्सेप्ट से आएगा क्वेश्चन। अब अगर मैं कर्व्ड मिरर्स की बात करूं तो यहां पे आपके सामने स्टैंडर्ड इमेज डायग्राम्स दिए हुए हैं, जो कि आप स्क्रीन को पॉज करें, ध्यान से देखें, क्योंकि इससे रिलेटेड काफी ज्यादा क्वेश्चन आ सकते हैं। और इसमें भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट केस जो वो होता है वो ये होता है जिसमें आपका एक कॉन्केव मिरर में ऑब्जेक्ट को उसके फोकस और उसके पोल के बीच में रख दिया जाता है, जहां पे इमेज आपकी एनलार्ज बनती है, वर्चुअल बनती है और हम उसे अपनी आंखों से देख सकते हैं। बाकी सब पोजीशंस भी ठीक है, बट इससे रिलेटेड काफी सारे सवाल आते हैं। यही इमेज फॉर्मेशन अगर मैं कॉन्केव मिरर की कॉन, सॉरी कॉन्वेक्स मिरर की बात करूंगा तो यहां पे आप देख सकते हैं कि इमेज फॉर्मेशन हमेशा छोटी रहती है और वर्चुअल रहती है। यहां पे फील्ड ऑफ व्यू बहुत ज्यादा रहता है और इसी वजह से इसको साइड व्यू मिरर के फॉर्म में काफी ज्यादा यूज किया जाता है। अगर मिरर फॉर्मूला और मैग्निफिकेशन की बात करें, बड़ा सिंपल सा लॉजिक होता है, बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला होता है जिसको आपको यूज करना है और उससे रिलेटेड आपके सारे सवालों के जवाब मिल ही जाएंगे। मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट की अगर बात की जाए तो मोशन बड़ा सिंपल सा है बेटा, जो भी आपकी इक्वेशन आ रही है उसको डिफरेंशिएट कर दो, ठीक है। उसको डिफरेंशिएट कर दोगे तो आपको वेलोसिटी ऑफ इमेज की वैल्यू पता चल जाएगी। यहां पे आप देख सकते हैं जो डीवी अपॉन डीटी है यानी velocity of image minus of v square by u square into du by dt यानी वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट के बराबर आ जाएगी, यानी ये बेसिकली आपका मैग्निफिकेशन के बराबर ही है। अच्छा, मिरर फॉर्मूला और मैग्निफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो मिरर फॉर्मूला हो जाता है one upon v, one upon v plus one upon u is equal to one upon f. और अगर मैं मैग्निफिकेशन की बात करता हूं तो मैग्निफिकेशन यहां पे हो जाता है minus of v by u के बराबर, ठीक है। तो आई होप ये चीज आप सभी को क्लियर है। ये आपका मिरर फॉर्मूला हो गया, आपका मैग्निफिकेशन हो गया। इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो वो वेलोसिटी पता चल जाएगी जो कि पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है। इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो वो वेलोसिटी पता चल जाएगी जो कि परपेंडिकुलर टू प्रिंसिपल एक्सिस है। ये हो जाएगी वेलोसिटी ऑफ इमेज एच टू और ये हो जाएगी वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट और माइनस ऑफ एम इसमें भी मल्टीप्लाई होगा। आई होप ये चीज आप सभी को समझ में आई। अब आगे बात करते हैं रिफ्रैक्शन की। तो रिफ्रैक्शन में सबसे पहला इंपॉर्टेंट पार्ट है, रिफ्रैक्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि रिफ्रैक्शन में आपको एक तो प्लेन सरफेसेस का रिफ्रैक्शन समझ में आना चाहिए, फिर ग्लास स्लैब का, फिर उसके बाद कर्व सरफेसेस का, फिर उसके बाद लेंसेज का और फिर प्रिज्म का। तो काफी पांच चीजें आपको यहां पे जानने की जरूरत है रिफ्रैक्शन में। सबसे पहले बात करते हैं रिफ्रैक्शन के लॉस से रिलेटेड। तो रिफ्रैक्शन के लॉस दो हैं जिनका कहना पहला तो यह है कि सर इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल हमेशा एक प्लेन पे बनेगी। दूसरा स्नेल्स लॉ का बताता है कि जो भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इनटू जो साइन रहता है जिस एंगल पे वो फॉल कर रहा है वो हमेशा कांस्टेंट थ्रू आउट रहता है आने वाले सक्सेसिव रिफ्रैक्शंस के लिए भी। मतलब refractive index into sine of the angle normal के साथ जो बनेगा वो हमेशा कांस्टेंट रहता है। ये आपका दूसरा लॉ रहता है, ठीक है। अब इसको यूज करके अगर हम रिफ्रैक्शन थ्रू प्लेन सरफेसेस की बात करें तो उसमें जो सबसे पहला सवाल आता है वो आता है रियल डेप्थ और एपरेंट डेप्थ का। रियल डेप्थ और एपरेंट डेप्थ हमेशा याद रखना कि अगर ऑब्जेक्ट, अगर ऑब्जेक्ट आपका, अगर ऑब्जेक्ट आपका रेयरर में है, अगर ऑब्जेक्ट आपका रेयरर में है तो उसकी जो हाइट बनेगी उसकी हाइट से ऊंची बनेगी, और अगर ऑब्जेक्ट आपका डेंसर मीडियम में है तो उसकी जो हाइट बनेगी उससे छोटी बनेगी, ठीक है। तो यहां पे जो रियल हाइट रहती है अगर रेयरर मीडियम में ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो ऊपर बनेगी, और अगर डेंसर मीडियम में ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो थोड़ा सा और ऊपर बनेगी। मतलब रियल डेप्थ छोटी, एपरेंट डेप्थ जो रहेगी वो छोटी हो जाएगी और एपरेंट हाइट जो होगी रियल, रियल हाइट से ऊंची हो जाएगी। आई होप ये चीज आपको समझ में आई। और कितना वेरिएंस रहता है बाय म्यू का। यहां पे अगर मान लो हाइट एच है तो ये वाली जो हाइट रहेगी वो कितनी हो जाएगी, म्यू टाइम्स एच। और यहां पे अगर मान लो डेप्थ आपकी डी है तो ये जो हाइट हो जाएगी कितनी हो जाएगी, डी बाय न्यू। तो फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, सिंपल से लॉजिक पे बेस्ड है। अब रिफ्रैक्शन थ्रू ग्लास स्लैब की अगर मैं बात करूंगा तो यहां पे देखो सिंपल सा लॉजिक है, जब कभी भी ऑब्जेक्ट रहता है तो फाइनल इमेज जो बनती है वो towards the glass slab shift हो जाती है, और जो शिफ्टिंग रहती है वो कितनी हो जाती है, T one minus one by nu के बराबर।
अब बात करें टीआईआर के बारे में, तो टीआईआर का कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल और इससे रिलेटेड काफी सवाल आते हैं। इसका कहना यह है कि जब कभी भी लाइट डेंसर टू रेयरर जाएगी तो एक ऐसा एंगल बनता है जब लाइट ग्रेस करके निकल जाती है, उस एंगल को हम क्रिटिकल एंगल बोलते हैं। और क्रिटिकल एंगल की वैल्यू कितनी हो जाती है? क्रिटिकल एंगल की वैल्यू होती है nu is equal to one upon sine C. तो इस हिसाब से आप निकाल सकते हैं कि क्रिटिकल एंगल हो जाएगा sine inverse one by nu के बराबर। ओके, जिसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डेंसर मीडियम ये रहा, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स न्यू हो जाएगा, इसका वन हो जाएगा। यहां पे एक और केस बनता है जो कि रिफ्रैक्शन थ्रू प्लेन सरफेसेस से वैलिडेट है, और उसके बाद फिर यहां पे आपका टीआईआर का इफेक्ट आ जाता है कि मान लो एक सोर्स ऑफ लाइट है, तो यहां पे लाइट रे इस पॉइंट के बाद बाहर नहीं निकल पाती, तो इसलिए आपको एक पर्टिकुलर रेडियस में ही दिखता है। ये रेडियस का डायरेक्ट फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। आर की जो वैल्यू होती है वो H into tan I C के बराबर होती है, और अगर आपसे एरिया ऑफ सर्कल पूछ ले तो पाई आर स्क्वायर यानी pi h square tan square I C के बराबर हो जाएगी। आगे बात करें हम लेंसेज में रिफ्रैक्शन के बारे में, तो यहां पे वापस वो स्टैंडर्ड सारे के सारे रे डायग्राम्स दिए हुए हैं जो कि आपको पता होने चाहिए, क्योंकि एग्जाम में जब सवाल आएगा तो आपके अंदर एक विजुअलाइजेशन होनी चाहिए कि कहां पे ऑब्जेक्ट रखा है और इस हिसाब से इमेज कहां बनेगी, या आपके वेरिफिकेशन के लिए सवालों में, और दूसरी चीज सवाल को एनालाइज करने में बहुत हेल्प करती है। तो यहाँ पे सारी पोजिशंस दी हैं, एक कॉन्वेक्स मिरर और एक एक कॉन्वेक्स लेंस और एक कॉन्केव लेंस के बारे में, जिसमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पोजिशन है वो ये वाली होती है, जहां पे ऑब्जेक्ट को ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखा जाता है और इमेज कैसी बनती है, इमेज वर्चुअल बनती है और एनलार्ज बनती है। इसी पोजीशन पे इसे एक मैग्नीफाइंग लेंस की तरह भी यूज किया जाता है। ओके, अब यहां पे अगर मैं बात करूं लेंसेज के बारे में, तो लेंसेज में देखो अगर बहुत सारे लेंसेज लगा दिए गए हैं तो उसका जो नेट फोकल लेंथ रहता है वो कितना रहता है, one upon F one plus one upon F two plus one upon F three add होता जाता है। मैग्निफिकेशन मल्टीप्लाई हो जाता है। मैग्निफिकेशन के साथ क्या होता है बेटा, मल्टीप्लाई हो जाता है। यहां पे अगर मान लो दो लेंसेज हैं और दोनों के बीच में एक दूरी डी दे दी है, तो इस कॉम्बिनेशन का जो नेट फोकल लेंथ रहता है, ये तो है जब साथ में लगे हुए हैं, ये तो है जब साथ में लगे हुए हैं, इंडिविजुअल सबकी एफ वन एफ टू है, तो पावर ऐड हो जाएगा, फोकल लेंथ ऐसे ऐड होगा, मैग्निफिकेशन मल्टीप्लाई हो जाएगा। अगर दूरी दे दी तो यहां पे जो focal length of the net combination रहता है one upon F one plus one upon F two minus D upon F one F two से रिलेट होता है। दूसरी बात करूं अगर मैं silvering of lenses, silvering of lens का कॉन्सेप्ट सिंपल सा यह है कि अगर मान लो बहुत सारे लेंसेज रखे हुए हैं और उसके बाद जो लास्ट सरफेस है उसको आपने मिरर कर दिया, तो हमेशा याद रखना focal length of the combination होता है minus two upon focal length of lens one minus two upon focal length of lens two, ऐसे ऐड करते जाएंगे, minus two upon focal length of lens N, और बाद में सबसे लास्ट सरफेस जो आप मिरर करते हो फोकल लेंथ ऑफ मिरर, इस फॉर्मूले के तहत आप इस पूरे कॉम्बिनेशन का फोकल लेंथ निकाल सकते हो और ये पूरा कॉम्बिनेशन आपका एक मिरर की तरह बिहेव करता है। किसकी तरह बिहेव करता है सर? मिरर की तरह बिहेव करता है। दूसरा केस कटिंग ऑफ लेंस में बात करूं, अगर लेंस को मान लो आपने प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल कट कर दिया, तो जो दो इंडिविजुअल लेंसेज रहेंगे इन दोनों की फोकल लेंथ सेम रहती है, बिल्कुल भी चेंज नहीं होती है। फोकल लेंथ यहां पे सेम रहती है और यहां पे अगर बात करूंगा तो फोकल लेंथ डबल हो जाती है। यहां फोकल लेंथ डबल हो जाती है, यहां पे फोकल लेंथ कितनी रहती है, सेम रहती है। अगर ऐसे काटोगे, बीच में से काटोगे तो फोकल लेंथ डबल हो जाएगी। और इसका पूरा का पूरा एनालिसिस आप कैसे निकाल सकते हो, लेंस मेकर फॉर्मूले से। किससे? लेंस मेकर फॉर्मूले से। और लेंस मेकर फॉर्मूले को मैं यहां लिख देता हूं। लेंस मेकर फॉर्मूला जो हो जाएगा, जो कि हो जाता है one upon focal length is equal to mu L, mu of lens divided by mu of surrounding minus one One upon radius of the incident surface minus one upon radius of the emergent surface. और ट्रस्ट मी बेटा, लेंस मेकर फॉर्मूले से काफी सारे सवाल बनते हैं जिसमें आपको इफेक्टिव फोकल लेंथ निकालनी रहती है। नेक्स्ट बात की जाए रिफ्रैक्शन थ्रू प्रिज्म की, जो कि मैंने बताया था पांचवा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। प्रिज्म में जो आपका फॉर्मूला रहता है, जो आपको सबसे हमेशा याद रहना रहता है, वो रहता है मिनिमम डिविएशन का। तो मिनिमम डिविएशन हमेशा I plus E minus A होता है, I plus E minus A होता है, जिसमें I आपका इंसिडेंट एंगल, E होता है इमरजेंट एंगल और A होता है एंगल ऑफ द प्रिज्म, जिसे प्रिज्म एंगल भी बोलते हैं, रिफ्रैक्टिव एंगल भी बोलते हैं। अब यहां पे सिनेरियो ये बनता है कि जब इनका ग्राफ बनाया जाता है तो ग्राफ देखो कुछ इस तरीके का रहता है, और ग्राफ में प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी के अकॉर्डिंग ये कॉन्सेप्ट लगाया जाता है कि जब भी आई और ई की वैल्यू बराबर रहेगी तब आपका मिनिमम डिविएशन का केस बनेगा, और जब आई ई के बराबर रहेगा तो जो आपका आर वन और आर टू है, जो इंडिविजुअल आपके रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्टेड, रिफ्रैक्टेड एंगल है आर वन और आर टू, वो भी आपके बराबर हो जाएंगे और आर की वैल्यू नियरली ए बाई टू के बराबर हो जाएगी। उस कॉन्सेप्ट को अगर अप्लाई करते हैं तो एक सिंपल सा फॉर्मूला ये आ जाता है कि आपका डेल्टा मिनिमम की जो वैल्यू होनी चाहिए mu minus one into A के बराबर होनी चाहिए अगर ए बहुत छोटा है तो, फॉर थिन प्रिज्म। और अगर थिन प्रिज्म नहीं है तो सिंपल न्यू की जो वैल्यू रहती है वो sine of A plus del M by two upon sine of A by two. इस फॉर्मूले को कहां यूज करना है, जहां पे क्लियरली ये दिखा ना हो कि जो एंगल ऑफ प्रिज्म है वो छोटा है, और जहां दिया हो वहां ये फॉर्मूला यूज करना है। प्रिज्म में आपको हमेशा डिस्पर्जन का इफेक्ट दिखेगा, और डिस्पर्जन क्यों दिखता है, क्योंकि अलग-अलग डिविएशन होती है अलग-अलग कलर ऑफ लाइट की। आई होप आप सभी को ये चीज समझ में आ रही है। अब बात करते हैं ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स की, तो इसमें तीन है majorly, simple microscope, compound microscope और टेलीस्कोप। अब सिंपल माइक्रोस्कोप की बात करेंगे तो आपको हमेशा याद रखना है सिंपल माइक्रोस्कोप एक लेंस के तहत आपका मैग्निफिकेशन करता है। यहां पे दो जगह मैग्निफिकेशन होती है, एक तो होती है जब ऑब्जेक्ट नियर पॉइंट पे बना है और दूसरा होता है जब फाइनल इमेज आपकी इंफिनिटी बनी है। फाइनल इमेज जब नियर पॉइंट और ये इंफिनिटी, जब फाइनल इमेज इंफिनिटी बनती है तो मैग्निफिकेशन डी बाई एफ, और ये बनती है तो one plus D by F. अब यही चीज मैं कंपाउंड में करूंगा तो कंपाउंड में दो लेंसेज आ जाते हैं, इसीलिए दो लेंसेज के तहत वहां मैग्निफिकेशन, दो जो लेंसेज होते हैं एक आई पीस और एक ऑब्जेक्टिव। आई पीस का मैग्निफिकेशन उतना ही होता है जितना सिंपल माइक्रोस्कोप का, यानी one plus D by F E, और जो ऑब्जेक्टिव लेंस होता है उसका होता है वीओ अपॉन यू। अगर फाइनल इमेज इंफिनिटी में बन रही है तो सिंपल ये हो जाता है ऑब्जेक्टिव का मैग्निफिकेशन और ये हो जाता है किसका, आईपीस वाला जो कि सिंपल माइक्रोस्कोप का है। अगर यही चीज मैं बात करूं टेलीस्कोप में, तो टेलीस्कोप में अगर फाइनल इमेज इंफिनिटी पे ही, टेलीस्कोप में भी दो लेंसेज यूज होते हैं, एक ऑब्जेक्टिव और आईपीस। ऑब्जेक्टिव यहां पे काफी ज्यादा बड़ा बनाया जाता है, इस केस में ऑब्जेक्टिव की उतना बड़ा बनाने की जरूरत नहीं रहती है। यहां पे जो मैग्निफिकेशन होता है कितना हो जाता है, F O upon F E, मतलब focal length of objective upon focal length of F E, focal length of eyepiece जब इंफिनिटी पे इमेज बनती है, और अगर इमेज नियर पॉइंट पे बन रही है तो हो जाता है F O upon F O upon F E, F O upon F E one plus F E upon D, F O upon F E one plus F E upon D. ये हो जाता है आपका क्या, मैग्निफिकेशन का वैल्यू जब कभी भी इमेज आपके नियर पॉइंट पे बनेगी। तो ये फॉर्मूले आप लोगों को याद होने चाहिए, कंठस्थ होने चाहिए और इनसे रिलेटेड स्टैंडर्ड सवाल आपको सॉल्व होने चाहिए। तो बेटा this is the end of ray optics. I hope इसमें सारी चीजें कवर हो गई होंगी, और अगर ये रिवीजन आपको बहुत अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करिए वीडियो को और डू लेट मी नो अगर किसी और चैप्टर का भी ऐसी आपको शॉर्ट में रिवीजन नोट्स चाहिए तो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and all the best to all of you.